Hello guys, welcome on channel. So guys, मैंने पहले की काफ़ी सारी वीडियोस के अंदर आपको ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स बताए जिससे साफ जाहिर होता है कि सुशांत सर ने आत्महत्या नहीं की थी, उनकी हत्या की गई थी। तो वापस मुझे कुछ नए पॉइंट्स पता चले हैं जिनसे जाहिर हो रहा है कि सुशांत सर ने आत्महत्या नहीं की थी, उनकी हत्या की गई थी। आपको सारे पॉइंट्स बताने वाला हूँ विथ प्रूफ, तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखते रहेगा कि आपको समझ में आ जाएगा कि उस किस तरीके से उनकी हत्या की गई थी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, बात करते हैं पहले पॉइंट के बारे में। अगर आप सुशांत सर की लास्ट फोटोज़ देखते हैं तो उनके यहाँ पर कुछ इंजर्ड लगेगा। जी हाँ दोस्तों, आप अगर गौर के गौर करके जूम करके देखोगे तो आपको वहाँ पे साफ साफ दिखेगा कि कुछ चोट का निशान है। तो उससे क्या होता है कि मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे उनके साथ मारपीट की गई हो या फिर कुछ ज़बरदस्ती की गई हो, तो जिससे साफ पता चलता है कि उनकी हत्या की गई है, उन्होंने आत्महत्या नहीं की थी। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। अगर आपने सुशांत सर की लास्ट फोटोज़ देखी होंगी तो जो गले के अंदर जो निशान है वो एक रस्सी का है। हालांकि मैंने आपको पहली वीडियोज़ के अंदर भी बताया था कि वो रस्सी के निशान है, जबकि जो कहा जा रहा था कि उनके जो उन्होंने आत्महत्या की थी वो एक पर्दा था। सो गाइस, अगर पर्दा होता तो फिर रस्सी के निशान कहाँ से आए? तो यहाँ पे अब वापस जो नया पॉइंट है और जो सोचने वाली बात ये है कि जो मार्क्स देखेंगे ना उस रस्सी के, वो दो है। जी हाँ दोस्तों, दो है, एक नहीं है, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल कोई पर्सन आत्महत्या करता है तो आप खुद सोच के देखिए वहाँ पे दो मार्क्स किस तरीके से हो सकते हैं, एक ही होना चाहिए था ना। दो तो तब हो सकते हैं जब कोई पर्सन ज़बरदस्ती करता हो या फिर किसी पर्सन को ज़बरदस्ती रस्सी से मारने की कोशिश करे तो मतलब झटपटाहट में हड़बड़ाहट में रस्सी निकल जाती है, तो फिर दूसरी बार उसको मतलब वापस से पकड़ने की कोशिश करें तो दो मार्क्स हो सकते हैं। तो फिर उनकी जो जो आप लास्ट फोटोज़ देखते हैं तो वहाँ पे भी दो मार्क्स मिलेंगे, जिससे साफ जाहिर हो रहा है कि उन्होंने आत्महत्या नहीं की थी, उनकी हत्या की गई थी। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में। हम सभी को पता है, हमने काफ़ी ऐसे वीडियोस भी देखे होंगे या फिर ऐसे काफ़ी सारे फोटोज़ भी देखे होंगे, बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स भी पढ़े होंगे जिनके अंदर साफ साफ लिखा हुआ होता है कि अगर कोई भी पर्सन आत्महत्या करता है तो उसके जो पैर होते हैं ना, वो उनकी जो पोजीशन चेंज हो जाती है, वो कुछ सीधे हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप सुशांत सर की जो लास्ट फोटोज़ देखते हैं तो उनके अंदर साफ साफ दिख रहा है उनके जो पैर हैं वो बिल्कुल चेंज नहीं हुए, वो वैसे ही हैं जैसे पहले थे, यानी कि ऐसा लग रहा है जैसे कोई पर्सन सो रहा हो। तो जिससे भी साफ जाहिर होता है कि उनके साथ ज़बरदस्ती की गई है, उनकी हत्या की गई है, उन्होंने आत्महत्या नहीं की है। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में, जिसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में आके भी काफ़ी सारे लोग बता रहे थे और इसके अलावा मैंने वीडियोज़ भी देखे थे जिसके अंदर जो लोग साफ साफ बात कर रहे हैं कि सुशांत सर की अगर आप रूम की लास्ट फोटोज़ देखते हैं तो जिसके अंदर जो पर्दा था उस पर्दे की हाइट बहुत ज़्यादा नीचे है। उस हाइट से अगर कोई पर्सन ऐसा कदम उठाना भी चाहेगा तो वो नहीं उठा पाएगा। तो जिससे लोगों का ये सवाल है, उनका ये मानना है कि सुशांत सर ने आत्महत्या नहीं की, उनकी हत्या की गई है। अगर आप इन सब पॉइंट्स के प्रूफ देखना चाहते हैं और फोटोज़ भी देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाइए और आपको वो सारे प्रूफ और फोटोज़ मिल जाएगा। तो फिर बस ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी। I hope कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। पसंद है इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक ये बात जाए और सरकार से जो मांग करें कि सुशांत सर के साथ में न्याय किया जाए, उनको इंसाफ मिले।